हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Episode 22 की शुरुआत में सुवियन अपनी मॉम को बिजनेस ट्रिप का कहकर घर से चली जाती है। सुवियन की मॉम जल्दी से युनचंग को कॉल करती हैं। अभी सुवियन रास्ते में ही होती है कि इसको युनचंग की कॉल आती है। युनचंग सुवियन से कहता है कि तुम अपनी मॉम से कुछ छुपा रही हो, उनकी अभी मुझे कॉल आई थी। तो सुवियन कहती है कि हॉस्पिटल में न्यूमोनिक प्लेग का पेशेंट आ गया है, इसीलिए मैं हॉस्पिटल की मदद करने का सोच रही हूँ। मैं अपनी मॉम को नहीं बता सकती क्योंकि वो बहुत ज्यादा फिक्रमंद हो जाएंगी। युनचंग कहता है कि मुझे समझ लग गई है कि मैंने तुम्हारी मॉम को इस बात का कैसे जवाब देना है। सोवियन और फैंगमिन फैंग हॉस्पिटल के अंदर जाने के लिए अपनी आईडी दिखाते हैं तो गार्ड कहने लगता है कि इस बिल्डिंग को बंद कर दिया गया है, किसी भी इमरजेंसी के बगैर या हॉस्पिटल के डायरेक्टर की परमिशन के बगैर कोई भी अंदर बाहर नहीं आ जा सकता। फैंगमिन फैंग सुवियन को साइड में लेकर आ जाता है। फैंगमिन फैंग सुवियन से कहता है कि इनसे बहस करने की कोशिश नहीं करो वरना ये तुम्हारे खिलाफ कोई लीगल एक्शन भी ले सकते हैं। सुवियन कहती है कि मुझे Medical लॉज के बारे में पता है। फैंगमिन फैंग कहता है कि मैं तो तुम्हें वैसे ही याद दिला रहा था क्योंकि तुम गुयनजंग के लिए कोई भी रिस्क ले सकती हो। सुवियन कहती है कि मैं तो सिर्फ अंदर जाना चाहती हूँ। फैंगमिन फैंग कहता है कि ये न्यूमोनिक प्लेग बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। ये कुछ कहने ही वाला होता है लेकिन सुवियन इसकी बात सुनने से इनकार कर देती है। युनचंग अपने डैड के पास पहुंचता है तो इसके डैड फोन पर किसी से गुस्से में बात कर रहे होते हैं। युनचंग पूछता है कि क्या हुआ है तो डैड कहने लगते हैं कि गुयनजंग करंटीन में है। युनचंग कहता है कि ऐसा कैसे हो सकता है, वो तो न्यूरो सर्जरी में काम करता है। तो डैड कहते हैं कि वो आज एक पेशेंट को देखने के लिए इस डिपार्टमेंट में गया था और तब से वहीं पर फंस कर रह गया है। दूसरी तरफ गुयनजंग अपने डिपार्टमेंट कॉल करने की कोशिश कर रहा होता है तो नर्स कहती है कि आप यहाँ पर हैं तो आपका डिपार्टमेंट काफी बिजी होगा, इसलिए कोई आपकी कॉल नहीं उठा रहा। तो गुयनजंग कहने लगता है कि आज मेरे डिपार्टमेंट में से एक डॉक्टर की सर्जरी थी, मैं तो बस ये जानना चाह रहा हूँ कि क्या वो सर्जरी कामयाब हुई है या नहीं। दूसरी नर्स बताने लगती है कि कुछ टाइम पहले आपको डॉक्टर फैंगमिन फैंग की कॉल आई थी लेकिन आप यहाँ पर नहीं थे, उनके मूड से तो ऐसा ही लग रहा है कि सर्जरी कामयाब हो गई होगी। ये सुनकर गुयनजन को अच्छा लगता है। रात हो गई होती है, सुवियन बाहर खड़ी होकर इंतजार कर रही होती है। जो भी यहाँ पर आ रहा होता है उससे पूछ रही होती है कि क्या आप डॉक्टर गुयनजंग को जानते हैं, लेकिन कोई भी गुयनजंग को नहीं जानता होता क्योंकि डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के होते हैं। सुवियन बहुत ही परेशान होती है। इतने में यहाँ पर युनचंग आ जाता है। युनचंग ऐसे पूछता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, तो सुवियन कहती है कि मैं करंटीन एरिया में हॉस्पिटल की मदद करवाने के लिए आई हूँ, लेकिन ये मुझे अंदर नहीं जाने दे रहे। युनचंग सुवियन से कहता है कि गुयनजंग ठीक है, मैं अभी डायरेक्टर के ऑफिस से आ रहा हूँ, मैंने किसी भी स्टाफ के इन्फेक्टेड होने की खबर नहीं सुनी। लेकिन सुवियन अभी भी बार बार हॉस्पिटल की तरफ देखे जा रही होती है। युनचंग कहता है कि तुम फिक्र नहीं करो और ये कहकर ये इसको अपने साथ मार्ट में ले आता है। जिस मार्ट में ये लोग आते हैं वो अपनी शॉप बंद कर रहे होते हैं। यहाँ पर कुछ पैकेजेस पड़े होते हैं तो युनचंग कहता है कि क्या ये डिलीवरी के लिए है। वर्कर बताने लगता है कि हॉस्पिटल की बिल्डिंग लॉकडाउन में है तो ये पैकेजेस उनको डिलीवर करने के लिए तैयार किए गए हैं। सुवियन से पूछते कि क्या आपको बुरा तो नहीं लगेगा कि अगर मैं इन पैकेजेस पर कोई मैसेज लिख दूं। ये वर्कर सुवियन को मैसेज लिखने देते हैं और अब सुवियन हर बॉक्स के ऊपर कुछ ना कुछ लिख रही होती है। अब यहाँ पर युनचंग को मैसेज आता है कि सुवियन की आंट सेनेटोरियम में सीन क्रिएट कर रही है, इसलिए तुम्हें यहाँ पर जल्दी आना होगा।
जब ये लोग बर्गर डिलीवर करने के लिए आते हैं तो युनचंग को दोबारा मैसेज आता है। ये इस मैसेज को देखने के बाद यहाँ से चला जाता है। सुवियन की आंट के चोट लग गई होती है। युनचंग जब सुवियन की आंट के बैंडेज करने लगा होता है तो आंट कहती है कि मैं मेडिसिन लेना चाहती हूँ, आज मैं खुद को बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं कर पाई और उस मेडिसिन से मैं बेहतर हो रही थी। युनचंग सुवियन की आंट की बात का कोई जवाब नहीं देता और फिर सुवियन की आंट को म्यूजिक थेरेपी रूम में ले आता है। युनचंग कहता है कि मैं कोरिया डिजीज की मेडिसिन पर तीन साल से काम कर रहा हूँ, मुझे इस बात का यकीन है कि आपकी बीमारी का मेडिसिन से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन आपकी जो अभी हालत है उसमें आपकी मेडिसिन जारी नहीं रख सकती, इसीलिए अब आपको ड्रग ट्रायल भी छोड़नी पड़ेगी। सुवियन की आंट कहती है कि तुम प्रोफेसर वैन से मेरे लिए बात करो, मैं इस टेस्ट में हिस्सा लेना चाहती हूँ। युनचंग कहता है कि ये नियमों के खिलाफ है। सुवियन की आंट बहुत रिक्वेस्ट करने लगती है तो युनचंग कॉन्ट्रैक्ट दिखाते हुए कहने लगता है कि यहाँ पर आपने साइन किए हैं। सुवियन की आंट कहते हैं कि हाँ यहाँ पर मैंने ही साइन किए हैं। युनचंग फिर कोरिया डिजीज की मेडिसिन सुवियन की आंट को दे देता है और कहता है कि इस बारे में हम दोनों के अलावा किसी को नहीं पता चलना चाहिए। आंटी से वादा कर लेती है कि मैं किसी को नहीं बताऊंगी। अब नर्स पेशेंट्स और डॉक्टर्स को खाने के ये पैकेजेस दे रही होती है तो गुएंजंग ये लेने से इनकार कर देता है। यहाँ पर दो नर्स आपस में बात कर रही होती है कि एक लड़की हॉस्पिटल के गेट पर डॉक्टर गुएंजंग को ढूंढ रही है। इतने में एक पेशेंट अपनी मॉम से कहती है कि मॉम आखिर डॉक्टर गुएंजंग कौन है। एक नर्स गुएंजंग को बर्गर का बॉक्स दिखाकर कहने लगती है कि डॉक्टर आपको कोई ढूंढ रहा है। गुएंजंग जब ये बॉक्स देखता है तो इस पर सुवियन ने लिखा होता है कि मुझे कॉल बैक करो। गुएंजंग देखते ही समझ आता है कि ये तो सुवियन की हैंड राइटिंग है। अब गुएंजंग सुवियन को कॉल करता है तो सुवियन इसे पूछते है कि तुम कहाँ पर हो। गुएंजंग इसे कहता है कि तुम ऊपर देखो। सुवियन ऊपर देखती है तो इसको गुएंजंग नजर आ जाता है। अब गुएंजंग के लोग इस लिस्ट में सभी लोगों के नाम बता रहे होते हैं। युनजंग भी यहाँ पर खड़ा होता है जो गुएंजंग का नाम सुन लेता है। इतने में युनजंग को सुवियन की कॉल आती है जो कि इसे क्वारंटाइन एरिया के अंदर वॉलंटियर ट्रांसलेटर के तौर पर काम करना चाह रही होती है। युनजंग कहता है कि गुएंजंग को क्वारंटाइन कर दिया गया है क्योंकि उसमें भी वायरस हो सकता है, इसलिए अगर तुम अंदर आ भी गई तो तुम्हें उसके पास नहीं जाने दिया जाएगा। ये बहुत खतरनाक है, क्या इसके बावजूद भी तुम अंदर जाना चाहोगी? तो सुवियन कहती है कि मैं अंदर जाना चाहती हूँ। तो युनजंग कहता है कि ठीक है, फिर मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। यहाँ पर खड़े होकर युनजंग को अपनी और सुवियन की कॉलेज की मेमोरीज याद आ रही होती हैं और ये अपने आप से कह रहा होता है कि चाहे मैं जो कुछ भी कर लूं तुम्हें हमेशा गुएंजंग ही क्यों नजर आता है। और अब सुवियन नर्स के तौर पर यहाँ पर आ गई होती है। गुएंजंग को रूम में एडमिट कर लिया गया होता है और सुवियन यहाँ पर बगैर आराम किए बस काम ही किए जा रही होती है। अब यहाँ पर एक अनाउंसमेंट होती है। सुवियन इसको सुनते ही गुएंजंग के रूम की तरफ भागने लगती है और जब ये रूम में जा रही होती है तो ये अपने आप से कहती है कि मैं गलत थी और अब मुझे अपने फैसले पर पछतावा हो रहा है। लेकिन सुवियन जब जाकर देखती है तो गुएंजंग बेड पर नहीं होता और अब अनाउंसमेंट हो रही होती है कि इस पूरे डिपार्टमेंट को डिसइंफेक्ट कर दिया गया होता है और लॉकडाउन खत्म हो गया है। लेकिन सुवियन इस अनाउंसमेंट को नहीं सुनती। सुवियन गुएंजंग के बेड के पास बैठकर रोने लगती है और कहती है कि मैंने तुमसे झूठ बोला था, ऐसा नहीं है कि मैं तुम्हें पसंद नहीं करती हूँ। और रोते हुए कहने लगती है कि मैंने नहीं सोचा था कि इस तरह का दिन भी कभी आएगा। और कहने लगती है कि जब मैंने तुम्हें पहली दफा देखा था मुझे तब से ही तुम बहुत अच्छे लगते हो, लेकिन मेरे अंदर तुम्हारा सामना करने की हिम्मत नहीं थी क्योंकि मुझे डर था कि मेरा राज सबके सामने आ जाएगा और मैं यही सोचती थी कि मैं तुम्हें डिजर्व नहीं करती। और मैं वादा करती हूँ कि जब तुम वापस आओगे तो मैं तुम्हें खुद ये बात बताऊंगी कि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ। गुंजन कहता है कि ठीक है, फिर हमारी डील हो गई है। ये कहते ही गुंजन कर्टन पीछे करके सुविन के सामने आ जाता है। सुविन कहती है कि तुमने कुछ कहा क्यों नहीं, मैं बहुत डर गई थी। गुंजन सुविन से कहता है कि तुम अब अपनी किसी भी बात से नहीं मुकरना क्योंकि मुझे ये सारी बातें याद हैं। ये सुनते ही सुविन गुंजन को हग करती है। सुविन गुंजन से कहती है कि क्या तुम्हें अभी भी एक बीमार गर्लफ्रेंड चाहिए? तो गुंजन इसका हाथ पकड़ता है और कहने लगता है कि सुविन अब मुझे दोबारा कभी छोड़कर ना जाना। अगले दिन सुविन काफी तैयार होकर घर से जा रही होती है तो मोम उससे पूछती है कि तुम किस लड़के से मिलने के लिए जा रही हो? तो सुविन कहती है कि मैं तो जियांग से मिलने के लिए जा रही हूँ। ये कहकर सुविन चली जाती है। सुविन गुंजन को मैसेज करती है कि मैं इमरजेंसी में डॉक्टर गुंजन से मिलना चाहती हूँ। गुंजन जब ये मैसेज देखता है तो पूछता है कि शिकायत क्या है? तो सुविन उसको मैसेज करती है कि बहुत दिनों से मैंने अपने बॉयफ्रेंड को नहीं देखा। अब गुंजन सुविन को अपने साथ थिएटर लेकर आता है। सुविन इससे पूछते है कि इतने अरसे से तुम ये देखने के लिए प्लान कर रहे थे? तो गुंजन कहता है कि मुझे हॉरर मूवीज बहुत पसंद है लेकिन मैं उनको अकेले नहीं देख सकता हूँ। गुंजन अब सुविन से कह रहा होता है कि मुझे बहुत डर लग रहा है। सुविन कहती है कि प्रिटेंड करना बंद करो, मैं जानती हूँ कि तुम्हें डर नहीं लग रहा। और फिर ये दोनों ऐसे ही साथ बैठकर मूवी एंजॉय करने लगते हैं। फिर जब ये लोग बाहर आते हैं तो सुविन गुंजन से कहती है कि क्या तुम्हारे पेशेंट्स और स्टूडेंट्स को पता है कि तुम हॉरर मूवीज से डरने की बहुत अच्छी एक्टिंग कर लेते हो। गोएंजंग कहता है कि तुम मेरे हाथ पकड़ कर देख सकती हो, मैं वाकई में ही बहुत डर रहा हूँ। जब गोएंजंग ऐसा कहता है तो सुवियन हंसने लगती है और फिर गोएंजंग सुवियन को हग कर लेता है। गोएंजंग और सुवियन एक दूसरे के काफी क्लोज होते हैं कि इतने में गोएंजंग को हॉस्पिटल से कॉल आ जाती है। सुवियन गोएंजंग से पूछती कि क्या हुआ है। गोएंजंग सुवियन को बताता है कि मैंने दूसरे डॉक्टर्स से कहा था कि वो अपने एनरूसियम के पेशेंट्स पर नजर रखें। एक पेशेंट जिसने कोरिया डिजीज की ड्रग ट्रायल में पार्टिसिपेट किया था उसकी एनरूसियम के कारण डेथ हो गई है। उसका केस भी तुम्हारी आंट जैसा है। सुविन परेशान हो जाती है और कहने लगती है कि प्रोफेसर वैन को इस मसले को सीरियसली लेना होगा। अब यही बात सुवियन युनचंग को भी बताती है। इतने में युनचंग का असिस्टेंट आता है जो उसको बताने लगता है कि मिस्टर यांग के मुताबिक ये एक रेयर केस है जो कि दोबारा नहीं होगा। हर चीज कंट्रोल के अंदर है और कोई भी चीज अब कोरिया डिजीज की मेडिसिन को मार्केट में जाने से नहीं रोक सकती। युनचंग कहता है कि अगर इस तरह की कोई खबर भी बाहर निकली तो मैं कंपनी का कंट्रोल खो दूंगा, इसीलिए हम कोरिया डिजीज की मेडिसिन में अब कोई भी गलती करना अफोर्ड नहीं कर सकते। असिस्टेंट कहने लगता है कि मिस्टर यांग को हमसे भी ज्यादा इसकी फिक्र है क्योंकि अगर ये मेडिसिन मार्केट में आ गई तो मिस्टर यांग की भी प्रमोशन हो जाएगी। आज हॉस्पिटल के बाहर ही सुवियन प्रोफेसर वैन का इंतजार कर रही होती है। ये प्रोफेसर वैन की गाड़ी को रोकने की कोशिश करती है लेकिन खुद ही गिर जाती है। अब जब गुएंजंग इसको बैंडेज कर रहा होता है तो ये कहने लगता है कि तुम मेरी लैब क्यों नहीं ज्वाइन कर लेती, वैसे भी मुझे एक रिसर्च असिस्टेंट की जरूरत है, हम मिलकर इस सब का हल निकाल सकते हैं। सुवियन कहती है कि मैं ये ज्वाइन नहीं कर सकती और इसी मोमेंट पर episode 22 खत्म हो जाती है।